छीन के लेंगे हम लेके रहेंगे हम लेके रहेंगे तुम्हें देना होगा तुम्हें देना होगा सत्ताईस वाला।
उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के आरक्षण पीड़ित अभ्यर्थी हैं लगातार 115 दिन से लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और अपनी मांगे सरकार से कर रहे हैं। जो आरक्षण घोटाला हुआ है उस आरक्षण को लेकर लगातार ये लोग इको गार्डन में डटे हुए हैं और लगातार यही मांग कर रहे हैं कि जो आरक्षण घोटाला हुआ है उस पर जल्द से जल्द कोई कार्रवाई की जाए और इन लोगों को नियुक्ति दे दी जाए ताकि ये भी जाकर विद्यालयों में बच्चों को पढ़ा सकें और इस देश का भविष्य बना सकें। क्या कहेंगे, एक लंबा समय हो गया, सौ दिन पूरे हो गए, पंद्रह दिन और हो गए, लेकिन मामला वहीं का वहीं अटका हुआ है, क्या कहेंगे?
मामला भले वहीं वहीं अटका हो अभी, लेकिन एक्चुअल में हमारी जो मेहनत है वो रंग लाएगी। हमें इसी उम्मीद है, जैसे अभी आपने कहा कि हम, हमारा जो स्थान है विद्यालय में है और भविष्य निर्माता हैं हम, और उम्मीद करते हैं सरकार से कि कभी न कभी तो हमारी जो पीड़ा है, हमारा जो दर्द है, जो हमारा संघर्ष है, उनकी निगाहों में आएगा और हमें न्याय मिलेगा। हम सरकार से तब भी जब पहले दिन बैठे तब भी उम्मीद थी, आज भी उम्मीद है और आने वाले समय में उम्मीद रहेगी। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की जो रिपोर्ट है उसको लेकर हम अभी भी आंदोलनरत हैं और आने वाले समय में भी रहेंगे। चीज़ें थोड़ा सा बदली ज़रूर हैं, स्थितियाँ जो पहले थी वो आज नहीं है। कुछ मन में विचार भी आते हैं, नेगेटिव पॉइंट भी आते हैं कि यार पता नहीं सरकार सुनेगी नहीं सुनेगी, लेकिन हमें भरोसा है और धैर्य हमारा जो है वो नारा है। हमने पेशेंस रखा है, पेशेंस रखेंगे आने वाले समय में भी, और पूरी उम्मीद करते हैं सरकार से कि हम योग्य हैं और हमने जो आपने क्वालिफिकेशन किया था, दिया था, उसको पार किया है और हमें नियुक्ति मिलनी चाहिए। अभी पिछले कुछ दिनों में ही आपने देखा कि हम किस तरह से भीड़ इकट्ठा थी हमारी और हम कितने लोग इकट्ठे थे। तो सरकार को ये जो अंदेशा है कि हम कम लोग हैं और कुछ लोग ही बैठे हैं यहाँ पे, तो वो इस गलतफहमी में ना रहें। हमारे लोग हैं और हम बहुत ज़्यादा संख्या में हैं। बस हम सरकार से कभी नहीं चाहते, चूँकि हम शिक्षक हैं और हम जानते हैं कि देश में संविधान है, नियम है, कानून है, उसका पालन करते हुए हम यहाँ तक आए हैं और उम्मीद करते हैं कि आने वाले समय में भी हम नियम को पालन करते रहेंगे और हमें हमारा जो अधिकार है वो मिलेगा। धन्यवाद।
जैसा कि अभी इन्होंने बताया कि हमारी संख्या बहुत है, एक बार तो आप लोगों ने अपनी संख्या का भी प्रदर्शन कर दिया, तो क्या दोबारा वो देखने को मिल सकता है?
बिल्कुल, अभी हम लोग इंतज़ार कर रहे हैं क्योंकि कमेटी ने कहा है कि हम जल्दी आपके साथ बैठक करेंगे, जो भी रिपोर्ट्स बनी हैं, जो भी मुख्यमंत्री से आदेश आएगा उसके बारे में हम आपसे चर्चा करेंगे। तो इसीलिए हम लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि जल्द ही मुकुल सिंघल जी जो हैं वो हम लोगों के साथ बैठक करके और हमारी समस्या का निस्तारण कर दें। और अगर हमें समय रहते हमें न्याय नहीं मिला तो फिर हम लोग फिर से एक महाआंदोलन की डेट घोषित करेंगे। इस बार इस इको गार्डन की चार दीवारी के अंदर प्रदर्शन नहीं किया जाएगा, इस बार लखनऊ की सड़कों को जाम किया जाएगा और जब तक जाम किया जाएगा जब तक हम लोगों को न्याय नहीं मिल जाता। हम लोग सड़कों पे ही बैठे रहेंगे, पूरा लखनऊ जाम होगा, लाइट बंद होगी, पानी बंद होगा, जो कुछ भी होगा, लेकिन लखनऊ की सड़कें तभी खुलेंगी जब हम लोगों को न्याय मिल जाएगा।
और भी लोगों से बात करेंगे, क्या कहना चाहेंगे, क्या मतलब इतने दिनों तक लगातार यहाँ पर बैठे हुए हैं, किस तरीके से ज़िंदगी आगे बढ़ रही है, क्या-क्या समस्याएं आ रही हैं, क्या-क्या, अ, मतलब दिक्कतें क्या-क्या आ रही हैं?
देखिए, यहाँ पे दिक्कत तो बहुत है, क्योंकि आप देख रही हैं खुले आसमान के नीचे हम लोग बैठते हैं, रात में भी कुछ साथी यहीं पे रहते हैं जिनको रहने का कहीं ठिकाना नहीं है। इस तरह स्ट्रगल कर कर के हम लोग अपने आंदोलन को आगे बढ़ा रहे हैं और बढ़ाते रहेंगे जब तक हमें न्याय नहीं मिल जाता। कुछ लोग तो ऐसे हैं कि बस एक टाइम ही खाना खाते हैं, उनके खाने का भी ठिकाना नहीं कि आज खाए हैं कल मिलेगा कि नहीं मिलेगा। लेकिन हम लोग एकदम अपने समाज के लिए, अपने O B C S C समाज के लिए दृढ़ संकल्पित हैं कि जब तक हमारे O B C S C समाज को न्याय सरकार नहीं देगी तब तक हम पीछे नहीं हटेंगे। मान लीजिए किसान नौ महीने से वहाँ पे बैठे हैं, हम लोग का भी चार महीने हो गया, लेकिन हम लोग एक रत्ती तक भी पीछे नहीं हटेंगे जब तक हम लोगों को न्याय नहीं मिलेगा। और जल्द ही आप लोगों को देखने को मिलेगा कि ये सरकार हम लोगों के आगे घुटने टेकेगी, हम लोगों को नियुक्ति देगी और जल्द ही हम लोग विद्यालय में होंगे, ऐसी मेरी कामना है।
अ, जैसे कि मतलब लगातार आप लोग इतना धरना प्रदर्शन कर रहे हैं लेकिन मांगे पूरी नहीं की जा रही हैं, तो इसका मतलब ये क्या समझा जा सकता है कि लगातार आप लोग भी चेतावनी दे रहे हैं, तमाम जो संगठन हैं, जो लोग और भी लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, वो लगातार ये चेतावनी दे रहे हैं कि अगर हमारी मांगे पूरी नहीं हुई तो 2022 में, अ, सरकार को इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। तो क्या सरकार को पता है पहले से ही उनके इतने वोट बैंक फिक्स्ड हैं कि उनको चिंता ही नहीं है कि और लोग वोट देते हैं नहीं देते हैं?
देखिए, ये उनकी गलतफहमी है और उनकी गलतफहमी जो है कहीं ना कहीं दूर होगी और हल्के धीरे धीरे से उसका आभास होने लगा है। जगह जगह वो जहाँ भी अपना प्रोग्राम करने की कोशिश कर रहे हैं, आप देख रहे हैं आप किसान वहाँ झंडा गाड़ के बैठ जा रहे हैं। और आगे वाले समय में जो भी हम लोग का आरक्षण का घोटाला किया, अगर हम लोग की बात नियत समय तक अगर वो नहीं पूरी करते हैं, जैसा कि बोला गया है कि हाँ जो कमेटी है उसके द्वारा द्वारा मतलब मीटिंग करेंगे, वो जो बताएँगे कि क्या करने वाले हैं हम लोग के बारे में, लेकिन अगर वो नहीं होता है, पॉजिटिव कोई रुख नहीं होता है, तो फिर हम लोग भी वही काम करेंगे जो किसान द्वारा किया जा रहा है। जहाँ भी कहीं भी ये वोट मांगने जाते हैं या फिर कहीं अपनी सम्मेलन करते हैं या कहीं मीटिंग करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो वहाँ पर हम लोग भी किसानों की तरह अपना आंदोलन की तरह अपने लोग बैठेंगे, पहले वहाँ जाएँगे और इनको वहाँ जाने से रोकेंगे। और जहाँ भी ये पहुँचते हैं तो देखते हैं जनता क्या कर रही है। आपको पता ही है अभी तीन चार लोग ऑलरेडी पिट चुके हैं, कपड़े भी फाड़े जा रहे हैं विधायकों के। तो ऐसा ही आगे आने वाले समय में दिखेगा। ऐसा नहीं है ओबीसी एससी समाज जाग रहा है और आगे आने वाले समय में इसके आभास उनको पता चलेगा। 2022 में इसकी गूंज उनके कानों में सुनाई देगी।
क्या कहना चाहेंगे, एक लंबा समय हो गया, घर पर भी आप लोगों को कुछ बताना पड़ता होगा कि कुछ दिन और, कुछ दिन और, तो क्या घर वाले क्या कहते हैं, क्या उम्मीद रखते हैं कि कब मामला सही हो जाएगा?
घर वाले भी हमारे सपोर्ट में हैं, क्योंकि घर वालों को ये जब पता चला कि हम लोगों का हक मारा गया है, पहले तो हमको भी नहीं मालूम था कि हमारा हक मारा गया। जब पिछड़ा वर्ग आयोग की रिपोर्ट आई, संविधान से खेला गया, सरकार ने उसमें हमारा 27 परसेंट और 21 परसेंट का नियम का फॉलो नहीं किया, उस समय से घर वालों पे भी विश्वास होने लगा, घर वाले भी हम पे विश्वास यकीन करने लगे और सपोर्ट कर रहे हैं। किसी के गांव से गिरवी रख के, ज़मीन गिरवी रख के, भैंस बेच के, घर बेच के जैसे तैसे आए हैं, एक टाइम खा रहे हैं, स्टेशन पे सो रहे हैं, लेकिन हाँ संघर्ष कर रहे हैं इस उम्मीद में कि हाँ अपना संविधान भी बचानी है, अपनी नौकरी भी बचाना है और देश का भविष्य भी बनाना है हमें। और हम आपके माध्यम से बताना चाह रहे हैं क्योंकि आपने पहले दिन से और आज तक हमारे धरने को सपोर्ट किया है, डेली मीडिया में आए हैं आप और न्यूज़ को पब्लिश किया है। तो हम दो वाक्य में आपसे बताना चाहते हैं कि बेताब न कर, बेताब न कर, अब तुझसे किनारा कर लूँगा, और एक तेरे सुकूने दिल के लिए, बीजेपी वालों, अब एक तेरे सुकूने दिल के लिए हर रंज गंवारा कर लूँगा, जब दूर खड़ा साहिल पे कोई रह रह के पुकारेगा मुझको, हंस हंस को तूफान को खामोश इशारा कर दूंगा। जय हिंद, जय भारत।
तो जैसा कि आपने देखा, जो अभ्यर्थी हैं वो लगातार डटे हुए हैं और अब भी उम्मीद है उनको कि उनकी मांगें जल्द से जल्द पूरी की जाएंगी। बता दें कि 115 दिनों से लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, सरकार से उम्मीद लगाए हुए हैं कि इनकी मांगें पूरी कर दी जाएंगी। इसके साथ ही इन लोगों ने ये भी साफ कर दिया है और लगातार कई दिनों से ये साफ करते भी चले आ रहे हैं कि अगर मांगें पूरी नहीं हुई तो उसके बाद इन लोगों के पास भी उसका दूसरा विकल्प है। जिस तरीके से छः सितंबर को अभ्यर्थियों का एक बड़ा जत्था इको गार्डन में देखने को मिला था, अब उसी तरह से या यूं कहें कि उससे भी बड़े पैमाने पर इनकी जो जनता है, यानी कि इनका जो एक जनसैलाब है वो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में देखने को मिल सकता है और जो पहले आंदोलन हुए उससे भी बड़ा आंदोलन साबित हो सकता है। फिलहाल के लिए इतना ही। कैमरा पर्सन अभय के साथ मैं शिवांगी, JMD Khabar, लखनऊ।